यहाँ पर बात करेंगे एशिया टी टेन चैलेंज आज के दूसरे मुकाबले जो खेला जाएगा MYH VS AAS के बीच यहाँ पर मुकाबला खेला जाएगा। देखा जाए तो ऐसे टी टेन मुकाबला काफ़ी ज़्यादा बोले तो रिस्की होता है और कंपटीशन काफ़ी हार्ड होता है। तो इन सब के बारे में आपको भी थोड़ा सा फोकस करना चाहिए और एक दो चेंज आपको जो लगे वीडियो के जरिए मैं बताने वाला हूँ वो चेंज करो, स्मॉल लीग या जीएल भी विन हो सकता है। तो इन सब पे आपको भी थोड़ा सा फोकस करना चाहिए। इनके अलावा इनको और इनको भी मैं ये दो मैच भी मैं कवर करने का प्रयास करूंगा। अगर यदि मैं कवर किया ये श्रीलंका डोमेस्टिक और बांग्लादेश अंडर 19, श्रीलंका अंडर 19, तो वो वीडियो के जरिए अपडेट कर ही दूंगा। तो इनके आपका वेट करना। फिलहाल अगर यदि आप इस मुकाबले को खेलना चाहते हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना, क्योंकि वहाँ पर मिलेगा फाइनल टीम जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी यार बहुत सारे हमारे भाई कर भी रहे हैं। तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो दोस्तों जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से देख रहे होंगे, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है। आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक या फिर कमेंट पर पिन किया होगा, उनकी सहायता से जुड़ोगे तो हमारे ओरिजिनल चैनल पे चले आओगे। यहाँ पर आपको यहीं पे फाइनल टीम प्रोवाइड किया जाता है बिल्कुल फ्री। तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे MYH का जो दो मुकाबला ऑलरेडी खेला जा सका। यहाँ पर देख सकते हैं एनुल हाफिज ने क्या गजब की इनिंग खेली थी भैया, एक गेंदबाज को तो लगातार पांच छक्का मार दिया और ये छठे छक्के के ऊपर गए और ये आउट हो गए थे। यानी लगातार पाँच में पाँच छक्का, गजब का प्लेयर है, एक्सपीरियंसदार है, उनका इन्होंने परिचय दिया। इनके अलावा नूर जमिया की बात करें, ये भी ऑलराउंडर बढ़िया है, इनके ऊपर भी थोड़ा सा फोकस करना है। इनके अलावा एच अनवर और असलन जुबैदी की बात किया तो दोनों विकेट कीपर में ये जुबैदी का देखा जाए करियर रिकॉर्ड ज़्यादा बेहतर है इनके तुलना पे, लेकिन ये विकेट कीपिंग कर रहे हैं जिनका फ़ायदा आपको मिल सकता है, जो कि लास्ट मुकाबले में हम लोगों की इनका खमियाजा भी भुगतना पड़ा। हालांकि इनसे विकेट कीपर ये तो बेहतर निकल गया, लेकिन लास्ट के दो स्टंपिंग ने हम लोगों को बहुत सारे लीग पीछे कर दिया। ये एफ की बात किया, काफ़ी आक्रामक बल्लेबाज है, थोड़ा सा बल्लेबाजी में ऊपर आ गया तो समझो कैप्टन वाइस का बेस्ट ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि भैया ये गेंदबाजी तो करता है, गेंदबाजी कैसा करता है, अच्छा गेंदबाजी करता है। दो ओवर में अठारह रन देकर एक विकेट। मोहम्मद इसाक लास्ट ओवर आए थे, दो विकेटें ले गए। इनके अलावा एस फिटरी गजब की क्वालिटी स्पिनर, दो स्टंपिंग इन्हीं के गेंद पे हुआ और तीन विकेटें ले गए, तो लगातार बेहतर ये भी कर रहे हैं। तो इस प्रकार से इनका देख सकते हो गेंदबाजी क्रम है। इनके अलावा दोस्तों इनसे पहले यानी फर्स्ट मुकाबला भी देखा जाए तो यहाँ पर जमीये ने यहाँ पर छियालीस का योगदान दिया था, इन्होंने आक्रामक। एक इनके बल्लेबाज है जो कोई ना कोई बेहतर इनिंग खेल जाता है। उनसे पहले वाले में आइनुल हाफिज़ खेल गए और ए एस वाई को जितने गेंद दिया जाए भाई एक दो छक्का ही जड़ देता है। गेंदबाजी देखी जाए, गेंदबाजी इनका ठीक ठाक रहा, सारे गेंदबाजों का योगदान अच्छा खासा रहा। लगभग एक एक विकेट करके तीन गेंदबाज यहाँ पर ले गए और इनकी टीम यहाँ पर आसानी से विन किया। लगातार दो विन करके MYH की टीम आ रही है।
इनके अलावा दोस्तों ए ए एस की टीम की बात किया तो यहाँ पर वन साइडेड तरीका से हार गई थी सामने वाली टीम से। ऐसा लग रहा था कि इसकी टीम ठीक ठाक है, स्ट्रोंग है, लेकिन स्ट्रोंग लगी नहीं। सफ़ी अल इस्लाम ने यहाँ पर दो ओवर में सोलह रन देकर एक विकेट लगे। आमिर खान, बढ़िया वाला आमिर खान है, हालांकि इनको भी पिटाई पड़ी। इनके अलावा वाई उल्लाह की बात करें, एक ही ओवर डाले, ग्यारह रन देकर एक विकेट। किशन कुमार अनंथम ने यहाँ पर दो ओवर जरूर डाला और दो विकेटें भी यहाँ पर ले गए। तो अच्छा रहा, ये डेथ का स्पेशलिस्ट माने जाते किशन कुमार अनंतम। इनके अलावा सैयद हमजा महमूद की बात करें, एक ओवर में सात ही रन दिए, अच्छी गेंदबाजी की, काफ़ी अच्छा लगा देखकर, क्योंकि वाई उल्ला एक ओवर में ग्यारह रन दिए तो लगा कैप्टन साहब को थोड़ा महंगा साबित है, तो इनसे करा लिया जाए। तो इन्होंने एक ओवर में सात रन देकर अच्छी गेंदबाजी के यहाँ पर परिचय दिया था। इनके अलावा बल्लेबाजी इस प्रकार से रहा था, आमिर खान यहाँ पर बाईस और ए अमीन प्रेमजी ने यहाँ पर बाईस, दोनों बाईस बाईस का योगदान दिया, दोनों गेंदबाजी भी किया और इस प्रकार से इनकी पारी सिमट गई, पचहत्तर रन पे ओवर हो चुका था। तो दोस्तों जो महत्वपूर्ण है कॉम्बिनेशन उनके ऊपर बात करेंगे, लेकिन इनसे पहले यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता। फ्री में टी शर्ट अपडेट, डिस्काउंट कुछ भी हो, सारे लोगों को मैंने फ्री में दिलवाया जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब करके रखा था। इनके अलावा भी कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पर मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों चलिए यहाँ पर बात अगर यदि की जाए तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात करते हैं MYH की टीम की। तो यहाँ पर पहला नाम इनके तरफ से गेंदबाजी अब्दुल राशिद, एक को यहाँ पर पिक करें एन तान हरीश को, इनके लिए मोहम्मद ऐसाक को यहाँ पर पिक किया, एस फिटरी को। चार गेंदबाजी इनका हो गया, पांचवा गेंदबाज यहाँ पर हो जाएगा जमीए। अब इनके अलावा बल्लेबाजी में ए हाफिज़ को पिक किया, बाकी ये दो विकेट कीपर में से किसी एक के साथ जा सकते हो, लेकिन यहाँ पर मैं हाफिज़ के ऊपर ही मैं यहाँ पर गया हूँ, बाकी को ड्रॉप करके चला हूँ। सामने वाली टीम की तरफ से देखा जाए तो पहला नाम यहाँ पर मोहम्मद आमिर खान का आएगा, दूसरा आएगा ए किशन कुमार अनंथम, ए अमीन प्रेम जी। इनका भी तीन गेंदबाज मैंने पिक कर लिया जो कि अच्छी गेंदबाजी यहाँ पर इन्होंने किया था। इनके अलावा यहाँ पर देखा जाए चौथा गेंदबाज सैफुल इस्लाम यहाँ से हो जाएगा और इनका ए खान मलिक एक आक्रामक बल्लेबाज है, हालांकि विकेट कीपिंग सेक्शन में, तो यहाँ से मैं इनको भी पिक कर लूँगा। तो दोस्तों फिलहाल के लिए हमारा ये टीम बन जाता है। ये टीम आप कहीं भी यूज कर सकते हो, ओल्ड नियम, अभी का नियम, बाद का नियम, जो भी नियम लागू कर सकते हो कर लेना। इनके अलावा दो गेंदबाज दो एक एक ओवर डाला था, वो जीएल का ट्रम्प कार्ड होगा। कौन होगा भैया जीएल का ट्रम्प कार्ड, चलिए उनके ऊपर देखते हैं। ये वाई उल्ला एक ओवर में ग्यारह रन देकर एक विकेट ले गया, एक को विकेट नहीं मिला था सैयद हमजा महमूद को, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो इन दोनों को जीएल पे जरूर ट्राई करना ताकि आपका रैंक कुछ अलग आ सके। कैप्टन वाइस की बात किया तो यहाँ पर कैप्टन वाइस यहाँ पर देखा जाए हाफिज जिस तरह से बल्लेबाजी किया तो ये कैप्टन वाइस का प्रबल दावेदार हो जाता। इन्होंने भी अच्छी गेंदबाजी की जो परसेंटेज बेसिस पे है। लेकिन अगर मुझसे पूछा जाए तो मैं यहाँ पर आमिर खान मलिक को यहाँ पर कैप्टनसी देने वाला हूँ और वी सी एन जमीए को यहाँ पर मैं देने वाला हूँ।
तो दोस्तों आप ये टीम सेव करके रख लो, इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा अपने Telegram channel Domestic Playing11 पे। तो दोस्तों आशा करते हैं लक्ष्मी माँ, बिसरी माँ, ओल भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर आए और सरस्वती माँ की कृपा सारे लोगों पे बनी रहे। आप भी बेहतर विनिंग करो, मैं भी बेहतर विनिंग करूँ, इसी कामनाएं के साथ मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ।